हाद इस स्मार्ट क्लास में आप सभी का स्वागत है और इई इस क्लास में आज मनों पढ़ने वाला है सल्स बाउचर के बारे हैं। इसके पहले हम लोगों ने पर सरक बाउचर की बेबारे मीं जाना था सब्सक्क्राइब कि जो भी हम अपने सप्लायर्श को इसकी एंट्री करने के लिए इस्तेमाल करते हैं जिसकी indicators क्या हुआ था आजकी class में जो जानना है वो है आपका sell voucher क्या है sales voucher sales voucher i aspels book i sqa sqa creta If you go I want to Porky CeMM अप्लाई में सेल्स ट्रांजेक्शन ट्रांसपर एक्सचेंज लाइसेंस रेंटर लीज एंड डिस्पोजल आप गूर्स को सामिल किया गया है इसलिए जीस्टी कंप्लिमेंट इन्वाइस इसू करना बहुत क्रिटिकल होता है और जीस्टी के रिटन फिलिक को आसान बनाने क लिये यहां पर बाउचर शिरीच के फीचर का प्रेयों करके अच्वार्णों करका गाएघगाGenज पर क्योंकि हमें इसलिख का रिकौर्ट जीसस्टी इपार्टमेंट को B2B and B2C के रुप में अलग-अलग देना है जैसे क्या है इसके प्रियोग के बारे में बात करें तो इसके पहले मान के चलिए कि हमने आपको पर्चेज के बाउचर के बारे मैंने आपको बताया था जिसकी स्वाटकट की अपना इन होता था लेकिन आज की क्लास में जो जानना है वो है आपका सेल्स वाउचर कर रहा है कि सेल्स वाउचर में जब हम कोई भी गूट्स या प्रोडक्ट अतलब जो भी गूट्स हो गया या सर्विस हो गया जो भी हम बेचते हैं उसकी entry यंग sales voucher में करते हैं जो सो रहा है mister जो सो रहा है कुछ तरीका बेटने का, सिधा बेटो तो अपनी जो है accounting में यह बताया जा रहा है कि जो भी goods या service में क्या करेंगे sale करेंगे तो sale करते समय उसकी entry यंग को किस voucher में करना होगा sales voucher में करना होगा और जिसकी sortpad की क्या होती है F8 होती तो यहाँ पे कह रहा है कह रहा है कि disposal आप goods को सामिल किया गया है इसलिए GST compliment in wise issue करना बहुत critical होता है और कह रहा है कि जब GST की return feeling को आसान बनाने के लिए यहाँ पे voucher स्रीच को features का क्या करते है तो हम जो भी sale किये रहते हैं उसी के अधार में GST भरने का काम करते हैं तो इसके दो voucher हम create करते हैं एक आपका होता है sales B2B और एक आपका होता है sales B2C तो दोनों में अंतर क्या होता है sales B2B क्या होता है और sales B2C क्या होता है अभी हम इसके बारे में बता रहे हैं, तो करा है कि इसके लिए sales type को दो नए voucher में बनाना होगा, और यहां पर दो voucher अलग-अलग इसलिए बनाय गया है, क्योंकि हमें sales का report GST department को B2B और B2C के रुप में अलग-अलग देना होगा, जैसे B2B का मतलब होता है business to business, और B2C का मत इसलिए कि हम जो sales कर रहे हैं, अगर business से business हो रहा है, अगर एक business, दूसरे business man को sales कर रहा है, तो इसमें हम entry करेंगे sales B2B में करेंगे, किसमें करेंगे, sales B2B में करेंगे, लेकिन जब हम sales किसी customer को करेंगे, तो इसके लिए हम sales B2C का इसलिए इसलिए इसको दो पार्टिसन में श्रublles की ऐसले और दूसरा आपका सेलस भी तुबी होता क्या है तो देखिए सेलस भी तूबी के बारे मता रहा है कि जब एक रजिस्टार डिलर किसी अन किसी अन रेइश्टर डीलर को गूर्स या सेल करता है तो यह बिसनस पदो बिसनस का रहाता है मतलग दो बयापारी ऐसे हैं । मानके चलिक एक हो गए है आपके जो हैं एक आरके होगया है यह भी बिजनसमें है और एक आपका i A.S. यह भी बिजनसमैं ओर ये दोनों ऐसे भी अपारी हैं. इन्सकिंस पीश को सेल करता है यह ऊसको सेल करता है. या स्च्छों के बाला गुट्स को सेल करता है. लोस होगा ये दोनोगी नगी एक बिजनस्मैन दुसरे बिजनस्मैन को जब प्रॉटल पर इस्टाम कर आया है और यह पार्टी जब इसको सेल करेगा तो भी विजनस्ट तो बिजनस्टी कहना है क्लियर हुआ और यहां पे पता आ जा रहा है करें कि इस पाउचर को क्रीट करने के लिए हमको सबसे पहले गेतवे आप टैटा यह आना है वहां पे प्रियेट टाइप कर चाहिए और पहले सबसे आपने पर हम यहां से कमपनी अपना ओपन कर लेते हैं सबसे पहले आप देखें आप दिया भी गया कैसे आपको बनाना है यह सब स्टेप बाइस्टेप यहां पर दिया भी गया देखिए सब करें कि सबसे पहले गेट्म यहां पर जाना है घर वाउचर टाइप आपको जाना और वहीं से क्रेट करें थेल्स भी टू तो हम कैसे इसको ट्रांजेक्शन को करें तो यहां पर सबसे पहले अपनी अमिया असे उपन कर लेते हैं इसके बाद से आपको क्रियेट पे आना है इसके बाद से कहां पर जाना है पाउचर टाइप पर जाना है देखिए एंटर करना अब यहीं पर आपको मेंशन करना है अब एंटर करेंगा कि किस परकार का यह है तो सेल्स बाउचर यहां पे आपको सेल्स लेना है यहां देखिए इसमें सब इंटरफेस में आपको दिखाया गया देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है यहां पर आपको करेंगे यहां पर टाइप करेंगे यहां पर टाइप करिएगा सेल्स लोकल अब यहां पर आपको लेना है इंडाफ लेस्ट इसमें भी इंडाफ लेस्ट इसमें आपको लेजर क्रेट करना है अल्ट सी से यहां पर लेंगे सेल्स लोकल क्या लेंगे फ़ेस एकम करेंगे और यहां पर यहां पर यहां पर नयुकंट ब्लेना है इसमें आपको एक लेना है और्यान पर इंडाफ यहां पर एज टोटल इमाउंट इंग लिजीए गा इसमें आपको नॉर्मल राउंडिंग लेना है इसमें आपको एक लेना और एंटर करके से यहां पर आपको अल्ट सी से बनाना है क्या सेल्स इंटर से प्राइब करेंगे आप यहां पर यहां पर क्या दिया हुआ है इसके बार से जो अगला दिया हुआ है अब कह रहा है कि B2C किया होता है तो कहरा है कि जब एक registered dealer किसी अन्य अनरइज़िस्टरद dealer को goods या goods को sale करता है तो आप business to consumer कहलाता है इस voucher को create करने कि बीए option पर दोनों में अंतर समझेगा अभी वी तूब के बारे मैं आपको तो जब रजिस्टर दीलर आएसे धियापारी को फोटी सेव सेल करेड़ा, जिसका जिए सटी के पोटल पर इसे प्रद यू आपके लिए वह a एक बार्चर प्रिएट करना पड़े जैसे कि मान के चलिए इन्हों ने यसके ने अपना जीस्टे में रिष्टेशन कराया है अगर इनकी रिक्वार्मेंट है तो यह क्या इनको बेच नहीं सकते हैं तो अगर बेचेंगे तो यह बिजनस टू कस्टूमर हो जाए मतलब यह आपका परकार क और यह आपका रिष्टर्ड परसन है तो जब रजिस्टर्ड परसन किसी अन्यरिष्टर्ड परसन को किसी अन्यरिष्टर्ड परसन को जब किसी गूर्स को सेल करता है तब उसके लिए हम सेल्स बीटूसी का लेजर क्रियेट करते हैं उसकी एंट्री सेल बीटूसी के अंतर हमक चाहिक यारा तरिका सबसे पहले कहा करेंगे शिफे कि बता है एक पहले किली पर नंपने यह अब तरीका सबसे पहले क्या आता है किसलो में सब्सक्राइश多 र्ञेद करेंगे किली को कूल करे तो यहां पो ले लेना है क्या सर्साल कल अगर अपने जी अगर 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 इस तेड के अंधर के अनदर किसी गूट्स या किसी पूट्स को अगर हम सेल करते हैं तो प्लगता अगर आपने श्वार इसके बाद इसके बाद यस जी स्टी इसके बाद राउंड ओर इसमें लेना एज टूटल एमाउंट राउंडिंग और यहां पे एक और इंटर करके एक्सेप्ट कराना है तो यहां पर देना यहां पर देना है, यहां पर लएक्स इंटरुल इसे एक्सक्टप्ट करालाएगा, इसको भी इसे एक्सेट्प्ट करालाएगा. हो तक और अपकोषब नहीं बनती है तो सुधार कैसे करें है कि समझ में रहा है ना? अगर वामने चली कि अब किस पाउचर का किसी में टाइप कर लीजिएगा सेल्स बीटूबी यहां से सेल्स बीटूबी आपको दिख जाएगा तो यहां से आप इसकी सुधार भी कर सकते हैं लेकिन ट्रांजिक्षन कैसा दिया होगा तो देखें ट्रांजिक्षन के बारे में आपे बता देते हैं इसमें किस परकायर के ट्रांजिक्षन को इंफॉल करते हैं तो देखें जब बन जाएगा यह पूरा आपको लेजर यहां पर बना करके दिखाया गया कैसे आपको बनान और sales voucher की shortcut की मैंने क्या बताया जैसे ही आप F8 बटन दबाएंगे तो ये पूछेगा देखिए अगर आप sales B2B selection करेंगे तो sales B2B में जो आप transition कर रहे हैं वो अपने state के अंदर कर रहे हैं कि अपने state के बाहर कर रहे हैं इसमें आपको बार बार GST लगाना नहीं पड़े यह आपके लिए असान है कैसे किया मैंने देखिए सबसे पहले आपको बाउचर प्रेस करेंगे तो यह पूछेगा कि किस परकार का है अगर आपको नॉर्मल सेल्स करना है तो सेल्स नॉर्मल ले लिए यहां से पहकी स्वेस यहां पर सेल्स बी टू बी को सेलेक्शन करेंगे तो यह पूछेगा अगर लोकल लेंगे तो सीचेस्ट एज़ेट आएगा अगर आप इंटरिस्टेट ले लेंगे तब क्या क्या आएगा आएगा आज जेस्ट और राउंड आफ आएगा देखिए को तो आज लेब में च कर दिख़?